नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। आपके अनुरोध पर किसान भाइयों, आज मैं आपको बताऊंगा नकदी खेती। जी हाँ दोस्तों, खरबूजा, खरबूजे की खेती करें, तुरंत पैसा कमाई होती है। दोस्तों, बहुत ज़बरदस्त उत्पादन प्राप्त करने के लिए मैं आपको कुछ उपाय बताऊंगा, किस तरह से खेती करना वो भी बताऊंगा। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन है, उसे दबा के सब्सक्राइब करें। बाजू में एक बेल है, उसे भी दबाएं ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, धन्यवाद करता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं कि आप मेरे चैनल को ध्यान से सुन रहे हैं, देख रहे हैं। दोस्तों, ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने किसान भाइयों में ज़रूर शेयर करें। फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ट्विटर किसी से भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। जलवायु। खरबूजा एक नकदी फसल है। गर्म एवं शुष्क जलवायु वाले प्रदेश इसकी खेती के लिए उत्तम है। ये गर्मी के मौसम की फसल है। बीज के जमाव एवं पौधे के बढ़वार के लिए 22 से लेके 26 डिग्री सेल्सियस तापमान अच्छा रहता है। फल पकने के समय मौसम शुष्क तथा पछुआ हवा बहने से फलों में मिठास बढ़ जाती है। हवा में अधिक नमी होने से फल देरी से पकते हैं तथा रोग लगने की संभावना बढ़ जाती है। भूमि का चुनाव, जहाँ किसान भाइयों सबसे इम्पोर्टेंट होता है भूमि का चुनाव। तो भूमि, जिस भी भूमि में आप करना चाहते हैं, सबसे पहले तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि भूमि का परीक्षण करा लें। किसी भी नज़दीक कृषि संस्थान में जाकर आप भूमि का नमूना ले जाइए और वैज्ञानिकों को बोलिए कि इसका जो है आप परीक्षण करें, मैं इसमें खरबूजे की खेती करना चाहता हूँ। तो वैज्ञानिक लोग मिट्टी परीक्षण करने के बाद आपको बताएंगे कि इसमें क्या डालना है, क्या नहीं डालना है, यह भूमि बिल्कुल सही है। उसके बाद आप जो है आराम से खेती कीजिए। अगर आप बहुत ही इंटीरियर में रहते हैं, जहां आप आसपास ज़िला नहीं है, कोई सुविधा नहीं है, तो किस तरह की भूमि चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। इसे ध्यान से आप फॉलो करें, निश्चित रूप से आप उत्पादन बढ़ा के जो है आप ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। खरबूजे की खेती अनेक प्रकार की मृदाओं में की जा सकती है किसान भाइयों, परंतु अगर अच्छी फसल की बुआई लेनी है तो बलुई दोमट भूमि सर्वोत्तम होती है। तो अगर बलुई दोमट भूमि मिल जाए तो फिर क्या बात है, फसल की जो है वो पैदावार चौगुना हो जाएगी। भारी मिट्टी इसके लिए उपयुक्त नहीं रहती है। सामान्यतः खरबूजे की खेती नदी के किनारों की रेतीली भूमि में की जाती है, लेकिन समतल सिंचित खेतों एवं सूखे तालाबों के क्षेत्र में भी खरबूजे की खेती कर सकते हैं आप। व्यवस्थित एवं लाभप्रद खेती के लिए पानी के अच्छे निकास वाली बलुई दोमट भूमि तथा रेतीली मिट्टी सर्वोत्तम है। फसल की बढ़िया वानस्पतिक वृद्धि एवं उपज के लिए खेती में पर्याप्त जीवांश मात्रा का होना बहुत ज़रूरी है। खेत की मिट्टी का पीएच मान जो है वो छः से सात सर्वोत्तम माना जाता है। खेत की तैयारी। खरबूजे की बुआई हेतु खेत की तैयारी पहली जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से तथा दो से तीन जुताई कल्टीवेटर से करना चाहिए किसान भाइयों को। प्रत्येक जुताई के बाद पाटा चलाकर मिट्टी को भुरभुरा कर लेना चाहिए। उचित जल निकास के लिए खेत को समतल कर लेना चाहिए तथा आखिरी जुताई के समय ही खेत में 200 से लेकर 250 क्विंटल सड़ी हुई, जो एकदम अच्छी सड़ी हुई गोबर के खाद को अच्छी प्रकार से मिला दें। अब मैं आपको बताता हूँ खरबूजे की उन्नत किस्में कौन कौन सी है जिससे लगाकर आप पैदावार ज़बरदस्त प्राप्त कर सकते हैं और ज़बरदस्त मुनाफा कमा सकते हैं। खरबूजे की फसल में भरपूर पैदावार के लिए स्थानीय किस्मों की जगह उन्नत और अधिक पैदावार देने वाली किस्मों का चयन करना चाहिए। कुछ उन्नत किस्में क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान से सुनिए, कागज़ पेन उठाइए और लिखिए। पूसा मधुरस, अर्का राजहंस, अर्का जीत, काशी मधु, दुर्गापुर मधु, आर एम तिरालीस, आर एम पचास, एम एच वाई तीन, एम एच वाई पाँच, हरा मधु, पंजाब सुनहरी, गुजरात खरबूजा एक, गुजरात खरबूजा दो आदि प्रमुख है। खरबूजे की ये सब उन्नत किस्में हैं, तो आप कोई भी लगा सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आप मुनाफा कमा सकते हैं। बुआई का समय किसान भाइयों, मैदानी क्षेत्र में खरबूजे की बुआई 15 से लेके 25 फरवरी के बीच में तथा पहाड़ी क्षेत्र में अप्रैल से मई तक की जाती है। नदी के कछार में इसकी बुआई नवंबर से या फिर जनवरी के अंतिम सप्ताह में करें। दक्षिण एवं मध्य भारत में इसकी जो बुआई है वो अक्टूबर से नवंबर में की जाती है।
बीज दर और उपचार। एक हेक्टेयर क्षेत्रफल के लिए औसतन एक से लेकर एक दशमलव पाँच किलोग्राम खरबूजे के बीज की आवश्यकता पड़ती है। सौ बीज का औसतन वजन लगभग दो दशमलव पाँच ग्राम होता है। बीज को बोने से पूर्व कैप्टान या थिराम से उपचारित जरूर करें किसान भाई। बुआई की विधि। खरबूजे की बुआई के लिए दो से दो दशमलव पाँच मीटर की दूरी पर नालियाँ बनानी चाहिए। खरबूजे की बुआई नाली के किनारे पर करने के लिए 60 से 80 सेंटीमीटर की दूरी पर थाले में दो से तीन बीज लगाने चाहिए। बीज को एक दशमलव पाँच से दो दशमलव शून्य सेंटीमीटर की गहराई पर बोना चाहिए। थाले में बोए गए बीज चार से पाँच दिन में अंकुरित हो जाते हैं। नदियों के किनारे बुआई गई गड्ढे में कर करते हैं। इसके लिए साठ गुणित साठ गुणित साठ सेंटीमीटर का गड्ढा बनाकर उसमें एक अनुपात एक अनुपात एक गोबर की खाद, मिट्टी और बालू मिलाते हैं। इसके बाद एक गड्ढे में दो से तीन बीज की बुआई करते हैं। बूंद बूंद सिंचाई की व्यवस्था होने पर खेत में लेटरल को सीधी कतार में बिछाकर बीजों को ड्रिपल के पास बोएँ। बुआई के 15 से 20 दिन के बाद प्रत्येक जगह एक से दो स्वस्थ पौधे छोड़कर बाकी को निकाल के फेंक दें। खाद और उर्वरक। खरबूजे की अगेती फसल की मांग ज़्यादा रहती है। इसके लिए आरंभ में पौधे की वृद्धि तेजी होनी चाहिए, जिससे उस पर जल्दी पुष्प फल आए। खेत में जो है 200 से लेकर 250 क्विंटल अच्छे प्रकार से सड़ी हुई गोबर के खाद या कंपोस्ट डालना चाहिए। इसके अतिरिक्त उर्वरक के रूप में आप 80 किलोग्राम नाइट्रोजन, 75 किलोग्राम फास्फोरस और 50 किलोग्राम पोटास प्रति हेक्टेयर खेत में डालना चाहिए। नाइट्रोजन की आधी मात्रा, फास्फोरस तथा पोटास की पूरी मात्रा खेती की तैयारी के समय देना चाहिए। बची हुई नाइट्रोजन की मात्रा दो बराबर हिस्से में ट्रैप ड्रेसिंग के रूप में जड़ के पास बुआई के 20 से 40 दिन में देना चाहिए, जिससे उपज बढ़ती है। सिंचाई और प्रबंध कैसे करें? सफल अंकुरण के लिए खेत में पर्याप्त नमी होना अत्यंत आवश्यक है। थालों में लगाए गए पौधों की नाली में सिंचाई करते हैं। शुरुआत में हर सप्ताह पानी देने की आवश्यकता पड़ती है। पौधे की बढ़वार एवं फसल के बढ़ने के समय खेत में नमी की कमी नहीं होना चाहिए। किसान भाइयों, फलों के पूरी तरह बढ़ जाने के बाद सिंचाई को कम कर देना चाहिए, जिससे फलों में मिठास बढ़ जाए।
खरबूजे की पूरी फसल अवधि में कुल मिलाकर पाँच से छः बार सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है। सिंचाई जल की उपलब्धता होने पर बूंद बूंद तकनीक अपनाकर खरबूजा उत्पादन बढ़ाया जा सकता है। साथ ही इस विधि में सिंचाई जल की बचत हो, भी होती है। शुष्क क्षेत्रीय जलवायु में खरबूजे की खेती के लिए सिंचाई की बूंद बूंद तकनीक सर्वोत्तम रहती है। इस प्रणाली में चार लीटर प्रति घंटे में ड्रिपिंग से तीन से चार दिन के अंतराल पर दो से तीन घंटे सिंचाई करनी चाहिए। निराई और गुड़ाई। किसान भाइयों, निराई गुड़ाई सिंचाई करने के बाद नालियों और थालों में खरपतवार उगाते हैं, इन्हें समय समय पर खेत से निकालते रहना चाहिए। सिंचाई करने के बाद मिट्टी सख्त हो जाती है, अतः सिंचाई के बाद हल्की गुड़ाई करनी चाहिए। इससे खेत की पपड़ी टूट जाती है और पौधों की जड़ों को हवा मिलती है, जिससे पौधे का विकास बहुत तेज़ी से होता है। गुड़ाई के समय पौधे की जड़ों पर हल्की मिट्टी अवश्य चढ़ा देना चाहिए। फसल संरक्षण, किसी भी प्रकार का अगर कोई भी अगर आपको खेत में कीट रोग दिखाई दे तो तुरंत जो है वैज्ञानिकों के संपर्क में जाएं, नज़दीकी कृषि संस्थान में जाएं और उन्हें बताएं कि मेरे खेत में ये बीमारी है। अगर आपके नज़दीक ना हो तो मैंने एक प्रोग्राम बना रखा है यूट्यूब के लिए, तो आप देख सकते हैं खरबूजे में रोग, कीट और प्रबंध, तो उसमें संपूर्ण जानकारी दी है दोस्तों, तो वो वीडियो देख लें आप। फलों की तोड़ाई, साधारणतः फल के पकने पर इनके रंग में परिवर्तन होने लगता है और इनसे तेज खुशबू भी आने लगती है तथा पके हुए फल डंठल से आसानी से अलग हो जाते हैं। खरबूजे की तोड़ाई के लिए सुबह का समय सबसे उत्तम होता है। पैदावार, खरबूजे की उपज जलवायु, मृदा, खाद एवं उर्वरक तथा सिंचाई पर निर्भर करती है, लेकिन जो मैंने आपको टेक्निक बताई अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो 200 से लेकर 300 क्विंटल प्रति हेक्टेयर आसानी से आप उपज प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप कुछ पूछना चाहें तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप ज़रूर पूछ सकते हैं। इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।